देश में अब 15 से 18 साल के बच्चों का कोरोना वैक्सीन अभियान शुरू हो गया है और यही झलक टिब्बी गांव में भी देखने को मिली, जहां फतेहाबाद के टिब्बी गांव में 15 से 18 साल के बच्चों को सुरक्षा कवच लगाया गया। कोरोना नियमों की इस दौरान धज्जियां भी उड़ाई गई और किसी भी प्रकार के कोरोना नियमों को पालन नहीं किया गया। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, जहां एक तरफ 15 से 18 बच्चों को सुरक्षा कवच लगाया जा रहा है तो वहीं इस सुरक्षा कवच के बीच कोरोना नियमों को ताक पर रख दिया गया। एक स्थान पर काफी संख्या में एकजुट लोग दिखाई दिए तो लोगों ने आरोप लगाया कि फर्जी वैक्सीनेशन भी लगाया जा रहा है। वैक्सीनेशन का पंजीकरण न होने से ग्रामीण लगातार परेशान दिखे। ग्रामीणों ने कहा कि पंजीकरण न होने के कारण उनका सभी काम रुक गया, लेकिन डॉक्टर इसमें कोई संतोषजनक जवाब देते नजर नहीं आए। वहीं डॉक्टर से जब हमने जाना चाहा तो डॉक्टर ने सभी आरोपों को सिरे से नकारते हुए कहा कि ऐसी कोई बात नहीं हो, सभी का पंजीकरण कर दिया गया है और डॉक्टर मीडिया से बचते नजर आए। लेकिन सवाल यह है कि जब 15 से 18 साल के बच्चों का वैक्सीनेशन अभियान शुरू हो गया तो फिर सुरक्षा कवच में नियमों को ताक पर क्यों रख दिया गया? और सवाल यह कि अगर पंजीकरण में परेशानी हुई तो ग्रामीण किस तरह से पंजीकरण करा पाएंगे, क्योंकि सरकार को देखना होगा कि जब सरकार सभी को वैक्सीनेशन करना चाहती है तो जब पंजीकरण में परेशानी पैदा हो रही है तो इन ग्रामीणों की समस्या का समाधान कौन करेगा, क्योंकि सवाल तो कोरोना का है और उस वैक्सीन का भी है जो इस वक्त लगाई जा रही है।